शुकार में आपका स्वागत है। 23 को केंध्र सरकार से जेजना शुरू कर दिया। कांग्रेस ने शुक्रवार को केंध्र सरकार पर आरोप लगाया कि बज़ट का उदेश भेरुसगारी पढ़ दिया दिया समारता और के खत्म होने जरसे चिंताओं को दूर करने की होने चाहिए इसके बचाएं चंद पुझी पतियों को और अमीर बनाने वाला बजट को का ये बात कॉंग्रेस प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेट ने कही है उन्होंने आरुप लगाया कि इस सरकार का आम लोगों फिसानों यु सुनिए उन्होंने क्या कहा आप सबको मेरा नमश्कार कि आज 19 तारिक है और 23 को वित्त मंत्री निर्मला सीता रमन जी अपना सात्वा बजट प्रस्तुत करेंगी और जैसा कि अमूमन होता है इस बजट को बनाने से पहले वह उद्योग पतियों से इंडस्ट्रियल लॉब और अन्य ऐसे तमाम एकॉनमिस से बैंकर से मिलकर उन्होंने विचार विमर्ष किया है लेकिन क्या वो इस देश के आम आदमी से मिली हैं क्या वो उन परिवारों से मिली हैं आधे इस देश के लगभग वो परिवार जो दिन की तीन वक्त की रोटी नहीं खा पा रहे हैं क् महिलाओं से मिली है जो महंगाई का सबसे जाधा डंश झेल रही है क्या वो उन किसानों से मिली है जो अपनी उपज का सही दाम मिल जाए इसके लिए संघरश्रत हैं क्या वो इन युवाओं से मिली हैं जो बेरोजगारी का दर्द झेल रहे हैं जो पेपर लीक होने पर प्रताड़ित हो रहे हैं सवाल और लबो लबाव एपक है कि क्या वो असल हिंदुस्तान से मिली है और यह सपश्ट है कि वो उनसे नहीं मिली हैं और यह भी सपश्ट है कि बजट हर बार की तरह चंद पूझी पतियों को और अमीर बनाने के लिए और मनोपली करेट करने के लिए बनाया जा रहा है तो क्योंकि वो 60-70-75 प्रतिशत इस देश से नहीं मिली हैं और इन्हीं लोगों की समस्याओं का समाधान करना बजट का काम होता है तो कुछ असलियते हैं जिन से मोधी सरकार को जिन से वित्त मंत्री को अवगत करा देना चाहिए एक छोटी सी कहानी है एक छोटा सा वाक्या है एक छोटा सा असलियत है इस देश की जो हर कोने की असलियत है जो बया करती है उसी को कहकर शुरू करती हूँ मार्च दो हजार चौबीस उत्तर प्रदेश के जहासी के रहने वाले किसान पुश्पेंद्र छोटा सा उनका खेत था जो अमूमन किसानों का होता है वहाँ पर मटर और गेहू लगाते थे हर किसान की तरह लगातार वो भी नुकसान जहेल रहे थे और हर किसान की तरह उनकी आमदनी घट रही थी उनका खर्चा बढ़ रहा था क्योंकि खेती के उपकरम पर जीस्टी है डीजल महेंगा है खाद महेंगी है कीटनाशक महेंगा है तो उनके उपर करीब एक लाख चार हजार का लोन हो गया वो ये रिण चुका नहीं पाए और उन्होंने अंत में ठक हार कर आर्थिक तंगी के चलते आत्महत्या कर ली फसल बरबाद हो गई मौसम खराब हुआ रिण बहुत था सर पे एक लाख चार हजार का वो पूझी पती तो थे नहीं जिनका सोला लाख करोड़ों माफ हो जाता तो उन्होंने ठक हार करके आत्महत्या कर ली लेकिन इनके बारे में शायद वित्मंत्री को इनके बारे में शायद मोदी जी को इनके बारे में सरकार को शायद पता ही नहीं है, तो बजट इनके लिए बनेगा ही नहीं, इस देश के 48 प्रतिशत परिवार कहीं ना कहीं आर्थिक तंगी का सामना कर रहे हैं, ये मेरे आकड़ नहीं है, ये लोकल सरकल्स का अकड़ा है, व्यापक सर्वे उन्होंने किया है, आए पहले की अपेक्षा में कम हुई है, लोक बचत का सहारा जो पहले की बचत थी, उसका सहारा लेके जीवन यापन कर रहे हैं, खर्च कम होने का नाम नहीं ले रहा है, और आज देश की हालत आमदनी अठनी और खर्चा रुपईया हो गया है, रोटी महंगी है, कपड़ ये खर्च बढ़ते चले जा रहे हैं, और विवश है परिवार अपनी भविश की जमा पूझी को खर्चने के लिए, तो बजट आने के जस्ट पहले, और आप लोगों से मैं गुजारिश करूंगी, आप लोगों से दर्खवास करूंगी, आप लोगों से अनुरोध है, कि ये सारी प्रेस कॉंफरेंस हम कुछ स्लाइड के माध्यम से आपको यहाँ पर दिखाने जा रहे हैं, क्योंकि समझना जरूरी है कि बजट के जस्ट पहले, देश की अर्थ विवस्था का क्या हाल है, और शुरुवात हम उस आपदा से करते हैं, जिससे की ये देश जूज आए, और वो है बेरोजगारी, गुजरात की तूटती हुई रेलिंग, और मुंबई में कम पैसा देने वाली एवियेशन के लोडिंग सेक्टर की नौकरियां, और वहाँ पर आई लाखों की भीड, इस सरकार की फिजूल की दलीलों का परदा फार्ष करती है, भयावे बे सामने हैं, पहली वाली स्लाइट पे जाएए, आर्थिक कुप्रबंधन, नोट बंदी, आधे अधूरे जीस्टी और अकुशल कोविड प्रबंधन के चलते इस एकॉनमी को साढ़े ग्यारा लाख करोड का नुकसान हुआ, और डेर करोड से उपर नौकरियां नश्ट हो ग जो समविदा पर काम करते थे, अगली स्लाइट प्लीज, जो समविदा पर काम करते थे, उनकी संख्या 2013 में 19 प्रतिशत थी, वो 2022 में जो लास्ट ओफिशल आकड़ा है, बढ़के 43 प्रतिशत हो गई, ये आपदा है हमारे वक्त की, लेकिन अब मोदी जी इतनी लंबी फेक करें कि आप लपेठी नहीं सकते हैं, उन्होंने आठ करोण रोजगार दे दिये, किसको दिये, कहा दिये, कहा है ये नौकरियां, क्यों इतना छुपा कर, क्यों इतना ढख कर दी गई, किसी को पता ही नचला, ना नौकरी करने वाले को पता चल रहा है, ना देने वाले को प वर्कूमत के वक्त से भी बदतर है इस देश की एक परसंट आबादी और अगर आप उस ग्राफ को ध्यान से देखेंगा जो लास्ट वाला ग्राफ है वो एक परसंट आबादी का इस देश की वेल्थ 40% wealth पर आधी पत्य है और इस देश की आधी आबादी की wealth भी आप clearly देख रहे हैं जो पहला graph है इतना अंतर है, इतनी बड़ी खाई है इतनी बड़ी आर्थिका सामानता है इस देश का अमीर और अमीर हो रहा है इस देश का गरीब और गरीब हो रहा है क्या budget इस खाई को पाटने के लिए कुछ करेगा अगली मार और ये मार आप चाहे अमीर हो चाहे गरीब हो चाहे मध्यमवर्के हो चाहे काम करते हो या ना करते हो इसका दंश हम सब जेल रहे हैं और वो है महंगाई और मैंने बार बार इस मंच से कहा है महंगाई के ग्राफ पे जाईए मैंने बार बार इस मंच से कहा है कि सखी सईया तो नईखे कमात है महंगाई डायन खाये जाते आपको आकडों में उलजाया जाएगा लेकिन असलियत ये है कि food inflation इस सरकार की नाक के नीचे लगातार 9 प्रतिशत के उपर बना हुआ है लास्ट रीडिंग जून की सारे 9 प्रतिशत 10 परसेंट के आसपास food inflation है सबजियों के दाम में करीब करीब 30 प्रतिशत की बढ़ोत्री हुई है अमीर को शायद फर्क ना पड़ता हो लेकिन गरीब की थाली से आपने सबजी भी गायब करने का काम किया है और महंगाई हर तरफ है महंगाई ट्रांसपोर्ट में है कपड़ा महंगाई उस पर GST है स्कूल की फीज दुगनी हो गई है इस तरह की महंगाई है तो महंगाई से लोगों की कमर तोड़ने का काम किया, क्या ये बजट महंगाई को अड्रेस करेगा उसके बाद उपभोग, कंजम्शन कंजम्शन हमारी एकॉनमी का दो तिहाई 60 प्रतिशत हिस्सा है जो चीजे आप खरीदते हैं चाहे वो खाने पीने की चीजे हों या अनवस्तियों, साबोन, तेल कंगी, चपल, इत्यादी FMCG जो रोज बर्रा की चीजे होती है, शैंपू, मंजन तेल, इत्यादी इसके दाम कम करने के बाद भी इसमें बढ़ोत्री नहीं हो रही है और डेटा दिखाता है कि अप्रेल और माई में, FMCG की सेल आधी हो गई है जून में भी यही हाल रहा सरकार से बात करो तो सरकार के प्रवक्ता टीवी पर आकर कहते हैं कारे भिक रही है साथ हजार करोड की कार मोबाइक, एस्यूवी बिना भिके पड़ी हुई है इतनी इन्वेंटरी है साथ हजार करोड की unprecedented हमारी economic history में इतनी कभी नहीं थी तो आपके कार खरीदने वाले भी कार नहीं खरीद पा रहे हैं यह महिंगाई का आलम है और यह consumption है यह इस देश का consumption है जो पूरी तरे dent हो चुका है और यह data मेरा अपना नहीं है यह Federation of Automobile Dealer Association का data है साथ हजार करोड रुपए क्या inventory बिना बिके पड़ी हुई है अगली बात और मुझे लगता है सबसे हम कहीं न कहीं ना भी कहें इजद बचाने के लिए जेल रहे हैं और वो है हम सब पर बढ़ता हुआ कर्ज और घटती हुई बचत प्लीज गो टो टो नेक्स स्लाइड असलियत यह है कि हिंदुस्तान में एक सेविंग का कल्चर है बच्पन से सिखाया जाता है दस रुपए कमाओ तो दो तो बचाओ और यह कल्चर एक है और इस कल्चर ने हमारी एकॉनोमी को बड़ा सुधरड रखा है लेकिन इतना दंश महंगाई का बेरोजगारी का कम आये का हम झेल रहे हैं कि आज घरेलू रिड जो 25 प्रतिशत GDP से कभी क्रोस नहीं किया वो 41 प्रतिशत के पास है घरेलू रिड एक तालिस प्रतिशत 41% of GDP है और सेविंग घटकर 6% से कम of GDP पर आ गई है ये 50 साल में सबसे कम आकड़ा आया था और टैक्स की मार तो बेशुमार है एक लॉबी आती है जब बजट आने लगता है हमारा इंकम टैक्स कम कर दीज़े टैक्स हर व्यक्ति देता है चाहे गरीब हो चाहे अमीर हो हर व्यक्ति इस देश का टैक्स देता है और असलियत ये है कि इस देश का गरीब हमसे और आपसे जादा टैक्स दे रहा है इस देश के आधी आबादी जो सबसे गरीब है वो GST का 64 प्रतिशत जो कुल GST आ रहा है उसका 64 प्रतिशत वो लोग दे रहे है पेट्रोल और डीजल की वसूली तो आपको पता ही है पाँच बड़ी-बड़ी कमपनिया है उन पाँच बड़ी कमपनी ने साहे 10 बिलियन डॉलर करीब 900 अरब रुपए की बचत की सस्ता रू और रिड कहीं जादा है और आपकी बचत खोखली हो रही है लोग अपनी भविश की जमापूजी खर्चने को मजबूर है उसके बाद एक जरूरी बात करते हैं और वो है खृशी की इस देश की अधिकान शाबादी खेतों में काम करती है जो शहर नौकरी करने आ गई थी उनको मोदी जी ने मजबूर करकर दुबारा खेतों में बेज दिया काम करने के लिए यह असलियत है पीपल इन्रोल बिद आग्रिकल्चर हैव गॉन अप मैनी फोल्ड वित्यवश दोहजार चौबीस में कृशी की जो वृद्धी थी वो 1.4 परसेंट थी बीजेपी के लो 1.4 प्रतिशद इसमें हमारे सबसे जादा लोग काम करते हैं यह पिछले वित्यवर्ष में 4.7 परसेंट थी वहां से लुड़क के 1.4 परसेंट आई जैसा कि यह ग्राफ आपको दिखा रहा है तो क्या सरकार जादा खर्चा करती है क्या सरकार जादा काम करने लगती है क्रिशी का एक बजट होता है और एक टोटल बजट होता है वित्यवर्ष 2024 में क्रिशी का बजट 2.78 था जो लास्ट वाला ग्राफ है उसके पहले वाले साल में वो 3.36 परसेंट था और उसके पहले वाले साल में वो 3.7 परसेंट था तो इतने बड़े बजट का जो 3.7 परस एक प्रतिशत कृषी का बजट घटा दिया गया वो कृषी जिसमें हमारे सबसे ज़्यादा लोग काम करते हैं वो कृषी जिसकी बहुतरी से इस देश की बहुतरी होगी उसके बजट को लगातार घटाने का काम मोधी सरकार ने किया है तीन साल का आकरा आपके सामने है 3.7% स कर दिया गया है अब बात करते हैं जो गुलाबी अख़बार आपसे बताते हैं इन्वेस्टमेंट की इन्वेस्टमेंट इस एन आक्ट ऑफ फेथ आपसे कोई लगाएगा मेरी कंपनी में पैसा लगा दीजे तो आप कंपनी के क्रिदेंशल देखिएगा कैसे लोग है कैसा ध इन्वेस्टमेंट पूरी तरह से कुंद है इन्वेस्टमेंट पूरी तरह से मंदा है सुस्थ है और अगर ग्रॉस फिक्स्ट कैपिटल फॉर्मेशन जो एक मानक होता है इन्वेस्टमेंट का देखा जाए तो UPA के टाइम पर यह GDP का 30 प्रतिशत होता था आज 20 से 25 प्रति या इन्वेस्ट क्यों कर रहे है क्योंकि उनको सरकार की नीतियों पर भरोसा नहीं है क्योंकि वह EDCBI Income Tax के RAID से तंग आ चुके हैं क्योंकि वह जानते हैं कि सरकार निवेश बहाने के लिए बढ़ाने के लिए कोई काम नहीं कर रही है और कोई भी पूंजीपती इन्वेस अच्छा होता है अगर देश खरीद ही नहीं रहा है चीजे तो लोग बनाएंगे क्यों और जितनी चीजे कम बनेंगी उतना इंवेस्टमेंट कम होगा उतनी नौक्रियां कम बनेंगी यह कुछ अक रहे इसलिए इंवेस्टमेंट नहीं हो रहा है जब investment की बात करो तो बीजेपी वाले बड़ा सीना ठोक कर बोलते है record FDI आ रहा है उसकी भी असलियत देख लीजे यह जो record FDI है यह वित्ये वर्ष 2021 में करीब करीब 60 billion डॉलर था यह पिछले वर्ष 5 साल में घटकर 44 billion डॉलर रह गया है तो यह भी फर्जी वारा और इसका सच यह है ना इंडियन इंडस्ट्री इंवेस्ट कर रही है ना ग्लोबल इंवेस्टर्स आपकी बात मानने को तयार है जो 60 billion डॉलर इंवेस्मेंट 5 साल पहले आया था 5 साल बाद वो 44 billion डॉलर रह गया है और असलियत यह है कि बहुत सारी ऐसी वेश्विक कंपनिया है जिन्होंने चीन से अपना इंवेस्मेंट विड्रॉ किया और वो नए मार्केट खोज रहे थे और वो नए मार्केट हम थे हमसे बहतर कौन हो सकता था हमारे पास demographic dividend था हमारे पास एक democracy है हमारे यहां कानून की एक विवस्था मानी जाती है हमारे यहां judicial processes है लेकिन ऐसा होता दिखनी रहा है क्योंकि चाइना से निकला investment वियतनाम गया, इंडोनेशिया गया बांगलादेश गया वो हिंदुस्तान नहीं आया हमारे यहां manufacturing नहीं बड़ी हम export हब नहीं बन पाए क्योंकि इस सरकार की knee-jerk reaction से इनके उनमाद पहलाने से इनके वेमनेस पहलाने से इनके नफरत पहलाने से इनकी निरंकुष शासन और पुलीस से investors ने अपना मूँ मोड लिया है पाच साल में 60 billion dollar की FDI घटकर 44 billion dollar हो गई है और जो FDI चीन से आ सकती थी वो भी नहीं आ रही है लेकिन असलियत तो अभी बाकी है और असलियत आपको दिखेगी व्यापार के असंतुलित होने में trade imbalance इंडिया के जो top 10 trading partners है हमारा देशों के साथ trade होता है अमेरिका के साथ है चीन के साथ है रशा के साथ है हमारे जो top 10 trading partners है उसमें से 9 के साथ हमारा trade imbalance है trade deficit है इसका मतलब है कि हम उनसे import जादा कर रहे आयात जादा कर रहे उनको निर्यात कम कर रहे हम उनसे समान खरीब जादा रहे उनको बेच कम रहे इसलिए trade deficit है हम उनकी economy चला रहे लेकिन वो हमारा capital drain कर रहे और आपको पता है कि हमारा सबसे बड़ा trading partner कौन है हमारा सबसे बड़ा trading partner मोधी जी का परम प्रगाल मित्र चीन है वो मोधी जी जो कहते हैं कोई घुसा हुआ नहीं है उन्होंने चीन को हमारा number one trading partner बनाय हुआ है चीन के साथ हमारा trade deficit 80 billion dollar से भी जादा है तो चीन जो लदाख में धृष्टता करता है उसकी सेना को पैसा हम दे रहे हैं चीन के साथ आख में धूल जोकने के लिए कुछ आप बैन कर दिये गए टिक टॉक वगेरा और चीन को लगातार अपना सबसे बड़ा trading partner बनाने का काम नरेंद्र मोदी की सरकार ने किया है चीन के साथ हमारा trade करीब करीब 118 billion dollar है जिसमें से की deficit 80 billion dollar का है हम उनसे आयात जादा करते हैं उनको निर्यात बहुत मामुली संख्या में कर पा रहा है इसके बाद बात करते हैं रुपए की आपको याद है ना गुजरात के मुख्य मंतरी नरेंद्र मोदी क्या कहते थे जैसे जैसे रुपिया गिरता है वैसे वैसे प्रधान मंतरी की साख गिरती है 58 पर रुपिया दिया गया था 2014 में आज रुपिया 84 के पार है और मुझे कभी-कभी ये शंका होती है कि नरेंद्र मोदी रुपए से भी शतक लगानवाना चाहते हैं जैसे पेट्रोल से लगवाया हो सकता है किसी ने उनको समझा दिया हो कि एक सेंचुरी यहां भी लगवा दिजिए महामानव है, नौन-बायलोजिकल है समझ में आ गया होगा 84 के पास रुपिया है, 58 पर दिया गया था सबसे पहले तो ये पूछना चाहिए कि भई, प्रधानमंत्री की साख कितनी गिर गई अब वो दो-तीन चीजें जिससे हमारा ये कुछ एकनामिक चीजें हैं तो बहुत सारे लोगों को लगता है इससे हमारा क्या लेना देना है, इन सब चीजों से हमारा लेना देना है इनी के चलते महंगाई बरती है इनी के चलते आर्थिका समानता बरती है इनी के चलते निवेश कम होता है इनी के चलते भोक कम होता है लेकिन अब कुछ मूल वो चीजे जो कि आप सुनकर चौक जाएंगे और जिस पर लगातार जूट बोला जाता है आपको क्या लगता है हिंदुस्तान को सबसे जादा खर्च अपनी किन चीजों पर करना चाहिए मेरा मानना है शिक्षा पर हम दुनिया के सबसे युवा राष्ट है हमारी साथ प्रतिशत आबादी 35 वर्ष से आयू में कम है हम डेमोग्राफिक डिविडेंट की बात करते ठकते नहीं है लेकिन हम अपने एजुकेशन बजट को साथ प्रतिशत इस साल काट देते है हम युनिवर्सिटी ग्रांट्स कमिशन जो हायर एजुकेशन का बजट है उसको 61 प्रतिशत काट देते है ऐसा पहले कभी नहीं हुआ है ना पढ़ेगा इंडिया ना पूछेगा इंडिया जादा परलिक लेंगे लोग वही तो सवाल करेंगे जादा परलिक लेंगे लोग तो उनी को तो समझ में आएगा कि कैसे ये सरकार हमारा मूर्क बना रही है तो ना रहेगा बास ना बजएगी बास भी पढ़ावी मत लोगों को साथ प्रतिशत बजट एजुकेशन का इससे पहले किसी सरकार ने नहीं काटा है और एक आकड़ा आपकी जानकारी के लिए बता दू एज परसेंटेज अब दो ओवर ओल बजट एजुकेशन बजट को निरंतर घटाने का काम पिछले 10 साल में किया है UPA की सरकार करीब करीब 0.6% आवंटित करती थी इन्होंने घटा कर 0.4% कर दिया है कहां इसको 6 प्रतिशत ले जाने की बात करते थे स्वास्त ये ग्राफ अपने आप में बहुत कुछ बया कर रहा है वो फोटो भी बहुत सारी चीज़े दिखा रही है अब ये अस्पताल चले जाएए तो GST देना पड़ेगा अगर स्वास्त खराब हो जाए दवाईयों पर भी GST है लेकिन हेल्थ पर एक्सपेंडिचर लगातार कम हुआ है पिछले 5 सालों में टोटल बजट का हेल्थ पर एक्सपेंडिचर 2.4% से घट कर 1.9% हो गया है 2.4% पर से पाथ साल पहले हम टोटल बजट का स्वास्त पे खर्चा करते थे अब 1.9 करते हैं और आप सब जानते हैं कि 2023 में हमारे देश के 16 लाख ऐसे बच्चे हैं जिनको एक भी टीका नहीं लगा है बच्चे के जन्म से उसके एक साल की उम्र तक बच्चे को 9 से 10 टीके लगते हैं डिप्थीरिया का टेटनिस का चेचक का हैपटाइटिस का पोलियो का और इनी के चलते हम पोलियो से मुक्त हो पाए इनी के चलते हम चेचक से मुक्त हो पाए लेकिन इस सरकार ने वो कर दिखाया, जो पहले किसी ने नहीं किया था, 16 लाख हमारे बच्चे ऐसे हैं, धाई करोड़ों बच्चे हिंदुस्तान में हर साल पैदा होते हैं, 16 लाख बच्चों को एक भी टीका नहीं लगा है, तो हम क्यों ना ये भैय और आशंका लेकर चलें कि क्या पोलियो और चेचक जैसी बिमारी दुबारा से लोट सकती है, इसका जिम्मेदार कौन है, असलियत ये है कि यूपिय की सरकार ने इस देश को पोलियो मुक्त किया, तमाम वैक्सिनेशन दिये, धिनोरा नहीं पीटा, यहाँ धिनोरा पीटने और एहसान लादने से ह नहीं फुरसत नहीं है, लेकिन कोविट से सीखा गया, निलबटा सन्नाटा, हेल्थ का बजट 2.4 परसंट से घटा के 1.9 परसंट किया, और 16 लाख बच्चों को टीकों से रहित रखा, यह वो देश है, जो वैश्विक भूख के सुचकांग में, दहंगर इंडेक्स में 111 परवे नंबर पे हैं 125 देशों में, हमारे यहां कुपोशण एक त्रासदी है, और लास्ट दो चीजों की बात करके आपके सवाल लोंगी, creation of monopolies, sector after sector after sector, दूसर चार, airline, cement, steel, airport, tire, हर जगे, जो पहले दो तीन लोग हैं, उन्होंने पूरा का पूरा market share capture किया हुआ है, और market share capture करने का मतलब क्या होता है, market share capture करने का मतलब होता है, कि अगर एक आपके, telephone के दाम और data का bill बढ़ाएगा, तो दूसरा उसके तुरंथ बाद बढ़ाएगा, तीसरा उसके बाद बढ़ाएगा, अभी बढ़ा है न बिलाप का, क्यों बढ़ा है, क्योंकि ये creation of monopolies है, ये जो oligarchs create किये जा रहे है, sector after sector में, ये data वो दिखाता है, आपको क्या budget इन monopolies को break करेगा, या हर बार की तरह monopoly को और सुधरड करेगा, और अंत में क्योंकि railway का तो budget अब आता ही नहीं है, finance minister ये उस पर बात करती है, ये बाला सोर की picture है, तीन सो से जादा लोग शहीद हो गए थे, फिर जलपाई गुडी का हादसा हुआ, कल गोंडा में हादसा हुआ, हर बार मृतकों की एक सूची आती है, हम समसमवेदना और श्रदानजली का एक शब्द कहते है, और वो बात लगता है वहीं पर खतम हो जाती है, तो railway को सुरक बनाने के लिए इस बजट में क्या होगा, आज देश ये जरूर पूछना चाहता है, I will very very briefly and if you can reload the presentation please, I will very briefly speak about some of the most important economic parameters, the economic landscape which has been completely ruined and it's important to discuss this because Nirmala Sitaraman, India's finance minister, is soon going to present her 7th union budget. And on your screens right now, note ban GST COVID resulted in a loss of 11.3 lakh crore to India's economy and extinguished 1.6 crore in formal sector jobs. The reality also is, as far as joblessness is concerned, that 2.7 lakh central PSU jobs have been lost under Mr. Modi and the number of people working on contract has gone up from merely 19% in 2013, the next slide please, to 43% in 2022, the last available official figures. If this is not the absolute disaster of our times, then what is? Joblessness, joblessness, joblessness has to be priority number one to be addressed in the budget. Is she going to do that? I have all my doubts about it. Inequality. India is seeing rising levels of inequality, our inequality, our economic inequality today is at worse levels than it was under the British Raj. 1% of India's population, the last graph there tells you the story. 1% of India's population controls 40% of this country's wealth. High prices. Each time you speak about high prices, they will talk about growth. They don't even understand the real rate of growth. The reality is that food inflation in India has been consistently over the 9% mark. And the last reading is close to 10% with vegetable prices at over 27% growth. How are the poor and middle class coping up? The reality is that the poor and the middle class have to pay more for fee. They have to pay more for clothes, they have to pay more for medicines, they have to pay more for transport, they have to pay more for food. And this is the economic reality of our times. High prices, high inflation has really broken the back of India's middle class and India's poor. Consumption. It forms nearly 60% of our GDP, which is two-thirds of our GDP. India is a consumption-led economy. And consumption has been totally muted. FMCG has seen price cuts, but sales haven't taken off. 60,000 crore worth of auto inventory is lying unsold. And if this doesn't give you a sense of muted consumption, then what will? The next slide, please. And that's the reality for all of us, I believe. High debt, low savings. We are forced to draw into the savings of our future because of unemployment, because of low wages, because of high prices. Our incomes haven't kept up. But our expenses have gone up. So India, which is traditionally a savings country, has seen savings plummet to a 50-year low, but have seen debt, household debt as a percentage of the GDP rise to nearly 41%. The reality also is that we have never been as steeply taxed as we are today. 50%, the bottom 50% of this country pays 64% of GST collected. The reality also is that five big refiners in India made a profit of 10.5 billion dollars on account of cheap Russian fuel. Did your petrol and diesel bill go down is the big question, to which the answer is a big no. Please go to agriculture. Our mainstay, something that most of our population is involved with. Agriculture has seen a growth last fiscal of 1.4%, which is a steep drop from 4.7%. So is the government going to start investing more in agriculture? Actually, far from it. The government has decided to cut the expense on agriculture. In the last three budgets, agriculture expenditure as a percentage of the total budget has gone down from 3.78% to 3.36% to 2.7%. In three years, agriculture has seen a steep cut of nearly one percentage point. This is where most of our people work. This is where people who are jobless in cities are going back and finding work. Investment. Investment is an act of faith. There are many people who will praise Mr. Modi on TV cameras. But investment has been sluggish. The one barometer, the one yardstick of investment is gross fixed capital formation. It remained at over 30% levels in the 10 years of the UPA government. Today, it is in the range of 20% to 25% consistently. Why are people not investing? Because people don't believe in the arbitrary policies of Mr. Modi. People don't believe in knee-jerk reactions. People don't believe that law and order is proper. People believe there is lawlessness. And people are not willing to put money where their mouth is. A lot of Indians, high net worth individuals are not just renunciating their citizenships. They are making big investments overseas, but not in India. So no corporate tax cut, no PLI is inviting investments here. The BJP is fashionably turns around and tells you that FDI has gone up. Actually, FDI is drying up. In a five-year period, FDI has fallen from $60 billion nearly to $44 billion. That's the reality of FDI. India could have become a huge export destination, a huge manufacturing destination, as global companies started withdrawing their investments from China. But money went to Vietnam, it went to Indonesia, it went to Bangladesh. It did not come to India. The bigger story, however, is in trade imbalance. And that's where the reality of the make-in-India paper tiger is. For all the publicity blitzkrieg, the reality is that India's top 10 trading partners, we have a trade deficit with nine of them. China, lo, hold, behold, is the largest trading partner with $118 billion of bilateral trade, of which over $80 billion is trade deficit. So when Mr. Modi tells you, and bans TikTok, the reality is, he's making China richer, he's giving China more money, he's giving China more trade, he's actually funding the Chinese army to do the incursions in Ladakh that they are doing. Let's talk about the Indian rupee. Because someone very famously said that the value of the rupee and the Prime Minister's dignity are intrinsically linked. Mr. Modi inherited rupee at 58 to a dollar, it is at 84 to a dollar today. No amount of effort, no amount of money being thrown in by the RBI has been able to arrest the fall of the rupee. But we know what the Finance Minister will say. The Finance Minister will say, Rupiah is not small, dollar is not small. Two, three last things. Education. For a developing economy like India, for a young economy like India, we should be spending 4, 5, 6 percent of our total budget on agriculture. But guess what? For this financial year, education budget has been slashed by 7 percent. And the University Grants Commission that directly looks at higher education, that allocation has been slashed by 61 percent. Na padhega India, na poochhega India. Expenses on health. We must have learned a few lessons from COVID. But it certainly seems we have not. Because investment in health as a percentage of the total budget in the last five years has shrunk from 2.4 percent to 1.9 percent. And in the year 2023, India failed to vaccinate 16 lakh of our children. Zero dose children. Children are typically given 9 to 10 vaccines in the age group of being born to one year. They had received zero dosage. So imagine the possibility of a polio or a smallpox that has been eradicated coming back and the blame squarely lies on the Narendra Modi government. What they have, however, successfully done is created monopolies. Sector after sector. Steel, cement, telecom, airlines, aviation, tires. One sector after the other has seen monopolies built. This budget, my apprehension is, we'll see more monopolies being built. And last but not the least, this is a picture from Balasor in Orissa last year. 300 lives lost. Another train accident in Jalpaiguri. We saw several lives lost there, upwards of 40. Another train accident in Gonda. We see several lives being lost there. But who's learning a lesson? and what is being done to make railways safer for our people? Will the finance minister allocate more funds? Will those funds be used? Will those funds not be used to buy foot massages and crockery for Indian railways and be used to protect our citizens? That's the economic landscape. This is a good question. से मध्यमवर्ग से कोई सारोकार ही नहीं है और इसलिए इस तरह की चीजे हो रही है आपके सवालों का स्वागत है पहले मैं सवाल सिर्फ और सिर्फ इन आर्थे काकड़ों पिलूंगे तो क्या उम्मीद कर रहे हैं आप बजट से देखिये उम्मीद की बात तो ऐसी है कि हम लोग नाउमीद हो गए नरेंद्र मोदी जी से उनसे उम्मीद करना बेमानी है उनसे उम्मीद लगाना आपकी उम्मीदों और आशाओं को धराशाई करना है लेकिन ये कुछ बाते हैं कुछ सच है जो रखने जरूरी थे और ये सच है कि बजट के पहले इस देश की आर्थिक सिती बदहाल है बज बजट के पहले बेरोजगारी और महंगाई सिर चड़ कर लोगों का जीना दूभर कर रही है बजट के पहले घरेलूरेड 40 प्रतिशत हो गया है बजट लगातार गिर रही है बजट के पहले ही भयावे आर्थिक असामानता है और बजट के पहले ही उद्योग जो है वो चाहिए, बेरोजगारी को दूर करना और आर्थिक असामानता की इस खाई को पाटना, अगर ये दो चीजे बजट नहीं करता है, तो ये बजट हर मोर्चे पर अपने पहले जैसे बजटों की तरह विफल रहेगा, इस देश की सबसे बड़ी तरासदी बेरोजगारी और आर् चाहिस प्रतिशत रिड़ लेकर बड़े आत्म निर्भर हो गया देशी है, घरेलू रिड़की और ये मेरा डेटा एक भी नहीं है, ये सब सरकारी डेटे है, ये आकड़े सुप्रियार श्रीनेत ने या कॉंग्रेस पार्टी ने घर पे बैठके नहीं बनाये, ये सारे सरक निर्भर बनाने का ज्यान दे तो रहें उनके मंत्री मध्यप्रदेश में, कह तो रहें डिग्री विग्री छोड़ो, पंक्चर की दुकान बनाओ, उसी से अफ जीवन यापन होगा, या आत्म निर्भर का ज्यान है, अपने बच्चों को बस्टन और न्यू यॉर्क पे प जीए, आत्म निर्भर बन गया, इंडिया, क्या आत्म निर्भर बन गया हम, 40% लोग जो है, 40% GDP का घरेलू है, कहां से आत्म निर्भर बने हम, कहां नोकरिया है, मोदी जी ने एक दिन आके बोल दिया, 8 करोड रोजगार बने, और भाई, छुपाकर बनाई थे, क्या पता नहीं चले, कहां किसको दे दिये गए, 50-50,000 जो रोजगार थे, वो तो खड़े होकर खुद, उसके प्रशस्ती पत्र बाट रहे थे, और यह 8 करोल बता दिये, पता ही नहीं चले लोगों को, जी, इस पे और कोई सवाल, जी, अब मेरा सवाल कावण यातरा को लेकर है, जिस तरह से कावण यातरा को लेकर भी बात चल रहा है, जो नाम लिखने पढ़ रहा है, सबको कहा जा रहा है, अब खाली उत्तर पदेश नहीं, उत्राखंड सरकार ने भी निर्देश जारी कर दिया है, कि उत्तराखंड मे अपने दुकान के आगे अपने नाम लिखने पड़ेंगे किस धर्म से हैं किस और पुरा नाम लिखना होगा इसको लेकर आप क्या कहने हो और नाम में अगर गुड्डू बबलू मैं इसमें एड कर दूँ मैं ये मोने आज ये किया है कि पूरे स्टेट में ये लागू होगी उत्तर प्रदेश के सीमों ने पहले एक जाहर में था सिफ कावर यात्रा करिए जब भी बैठे बिठाए कोई काम नहों तो उसमें कैसे नफरत का चौक लगाना है ये आपको बीजेपी की आदत बंती दिखाई देगी कावरियां यात्रा करने जा रहे थे क्या करते जल लाते अरपित करते शिव भक्त हैं ये ना हिंदू धर्म को समझते हैं ना शिव जी की विराटता को समझते हैं इन्होंने का तक्ती लगा दो तक्ती पर बबलू लिखा रहेगा तो क्या करिएगा क्या करिएगा तक्ती प आपकी इसी राजनिती को नकार कर तिरसट कम करके आपको बैसाकियों का सहारा दे दिया है और मैं कुछ बोलू इससे पहले इनके खुद के घटक दल क्या कह रहे हैं वो सुन लीजिए और जेडी से लेकर RLD तक सब इसका विरोध कर रहे हैं और कह रहे हैं ऐसा कानून वापस खुद अगर मुसल्मान से लेना पड़े एक ही व्यक्तियों तो लीजेगा की नहीं लीजेगा या मर जाईएगा मतलब हम क्या समाज बना रहे हैं हम किन चीजों में पड़ रहे हैं इन चीजों में इसलिए पड़ रहे हैं जिससे कि आप इस भयावे एकनॉमिक तरासदी की भयावे बेरोजगारी की भयावे महंगाई की आर्थिका समानता की बढ़ते हुए रिड की घटती हुई आय की खत्म होती, खोक री होती, बचत की बात मत करिये। इसी में उलजे रहिये। कौन तक्ती लगा रहा है कौन नहीं लगा रहा है? ये मत पूछ ये, कि मेरे बच्चो का एदुकेशन बजट, आपकी हिम्मत कैसे हुई? साथ प्रतिशत काटने की। इसी में उलजर रही है, कौन तक्ती लगाएगा, कौन नहीं लगाएगा, अरे सेव अब्दुल बेचे या अनिल बेचे सेव मिठा होना चाहिए, इसमें कौन सी बड़ी बात है, और मैं एक बात और आपको बता दूँ, ये थोड़ी मेरे लिए निजी बात है, ये जाहिल व रोटिया सेखने का काम करते हैं, ऐसे नफरती चिंटूओं से बचना चाहिए, लेकिन असलियत ये है, कि नफरत पहलाने के अलावा, बीजेपी को दूसरा कोई काम नहीं आता है, लेकिन लोगों ने इसको नकार दिया है, जी, पैकेज की मांग की जाड़ी है, उनके राजियों के लिए, उसे रिकर आप क्या है, बीजेपी के घटक दल है, जेडियो और टीडिपी, और अगर वो स्पेशल एकनॉमिक पैकेज की बात कर रहे हैं, तो देखिए क्या होता है, मोधी जी कितना उनको खुश करने के लिए क क्या करते हैं, एक अकेला तो बैसाखियों का सारा लेना पड़ा है बिचारे को, अब वो एक अकेला तो रहे नहीं, अब तो हाँ जी हाँ जी हाँ जी हुजूर कैसे है, सुबह शाम गुड मॉनिंग, रात को गुड नाइट करनी पड़ रही है, तो बिल्कुल पैसा देना पड़ेगा, नहीं देंगे तो, ये घटक दल, आँखे तरे रहेंगे, ऐसे थोड़ी जेडियू रहे हैं, सुरी जेडियू मुझे बुनला चाहिए था, RLD और जेडियू ने, इनसे मांग की है, कि ये तक्ति वक्ति के नाम हटाए जाएं, ऐसे थोड़ी बोल रहे हैं वो सब लोग सुन रहे हैं, RSS कह रहा है पहले देवता, फिर भगवान, फिर अलोकिक, फिर विश्वरूप, धारण करने वाले लोगों की बढ़ती जा रही है, ये किसके लिए कह रहे हैं, आप जानी रहे हैं, RSS के खिलाफ BJP के तमाम, मोदी जी के तमाम भक्त, आचकल भोहन भागवत के खिलाफ लिख रहे हैं, मैंने बोला ना, ये लोग किसी को नहीं छोड़ेंगे, तो मैं क्यों बोलूँगी इस पर, उनकी बढ़ती हुई दूरियां, उनका द्वेश सब को दिख रहा है, कुछ लोग पहले, उसी पर बोला मैंने अभी, वही मैं कहारा हूँ कि ये भगवान वाली बात और RSS के प्रमुक की तरफ से ऐसे बयान हमारे हैं, आपको लग रहा है, मुझे ऐसा लगता है कि एक मिसाइल उनने दागा है, अब जिसके लिए दागा है कल उनने अपनी गाड़ी की बत्ती गुल कर दी, नहीं तो आपको हमेशा किसी भी अंधेरी रात में मोदी जी की गाड़ी जा रही है, उपर LED जल रहा है, दमकता चमकता चहरा, क्योंकि लाइट सिर्फ उनने के उपर रहती थी, कल बत्ती गुल, क्या हो गया भईया, क्योंकि ओन भागवत जी ने कहा है, कि पहले वो देवता, फिर अलोकेक, फिर भगवान, फिर वि मन्तव इस्व सर्मा ने जो वो मुस्लिमों का जो कानून था बहुत पुरा रहा उसको रिपील कर दिया, हैं मन्तव इस्व सर्मा थोड़ी अपनी सरकार चलाए, रोजगार बनाए, सतर साल में सबसे जादा बेरोजगारी असम में है, इसमें माम कुछ प्रोविजन थे, जो अलाओ करते थे चाइल्ड मारिज को, और उसी को लेकर अब कहा जा रहा है असम सरकार की तरफ से, कि वो इसको रिपील करेंगे, हलाकि इस पर विरोध भी हो रहा है, कॉंग्रेस का इस पर ओफिशिल स्टान किया है, क्योंकि चाइल् को, बस, धन्यवाद बहुत बहुत आप सब लोगों का, अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो कि रिप्या चैनल सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, सेर करें, कमेंट करें, तो मिलते हैं फिर किसी और खबरों के साथ, नमस्कार.